नमस्कार सतिंदी.com में आपका स्वागत है एक नजर अब तक की सुर्ख्यों पर नागरिक्ता कानून पर बीजेपी के नेता और नेता जी सुभाष चंदर बोस के पोते चंदर कुमार बोस ने सवाल खड़े किये हैं उन्होंने ट्विट किया है कि अगर इस कानून का धर्म से कोई लेना देना नहीं है तो फिर इसमें मुस्लिमों को शामिल क्यों नहीं किया जा रहा है हमें पारदर्शी होने की जरूरत है नागरिक्ता कानून और अनर्सी को लेकर शुरू से ही विरोधी रवया अपनाने वाली मम्ता बेनर्जी आज फिर कोलकाता में कानून के खिलाफ मार्च निकालेंगी ये मार्च स्वामी वेवेकानन के आवास से देकर गान्दी भवन तक होगा मम्ता कई बार कह चुकी है कि वो नागरिक्ता कानून और अनर्सी को अपने राज्य में लागू नहीं होने देंगी चाहे उनकी सरकार को बरखास कर दिया जाए कुलकाता की जादपुर युनिवसिटी में चात्रों ने नागरिक्ता कानून में राजिपाल जगदीज धनकर के बयान के बाद उनकी कार को घेर कर विरोध प्रदशन किया राजिपाल विश्विध्याले में दीख्षान समारों के लिए पहुचे थे लेकिन प्रदशन के बाद उन्होंने दीख्षान समारों रद करने को कहा और इन प्रदशनों के लिए मुख्यमंत्री मम्ता वैनल जी को जिम्मेदार ठेराया नागरिता कानून का विरोध दिल्ली में भी रुकता हुआ नजर नहीं आ रहा है आज फिर मंडी हाउस में भारी विरोध प्रदशन होने वाला है ये मार्च मंडी हाउस से लेकर किष्ण मेंन मार्ग तक जहां अमिशा का आवास है वहां तक होगा हाला कि पुलिस ने यहाँ पर पहले से ही धारा 144 लागू कर दी है इसके लावा अदेश के कई हिस्सों में नैशनल प्रोटेस्ट डे मनाया जा रहा है नागरिक्ता संचोधन एक्ट के विरोध में हुए प्रदर्शन के दौरान मेरट में हुई हिंसा में मारे गए लोगों के परिजनों से मिलने के लिए आज प्रियंका गांदी और रहुल गांदी मेरट के लिए रवाना हो गए है इससे पहले प्रिंगा गांधी बिजनौर भी गई थी और हिंसा में मारे गए लोगों के परजनों से मुलाकात की थी गौरतरा भाय की सोमवार को ही कॉंग्रेस पार्टी ने दिल्ली के राजगाट पर नागरिता कानून के खिलाब सत्यागरे किया था अबनेता नसीरुद्दिन शाह ने देश की हालात पर मशूर हस्तियों के ना बोलने पर कहा है कि आज अधिक से अधिक लोग अपने मन की बात कह रहे हैं और लोगों के अंदर से डर खत्म हो रहा है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हो सकता है कि वो लोग नहीं बोल रहे हैं जिनकी आवाजन सुनाई देंगे वो इसलिए भी हो सकता है कि शायद उनके पास खोने के लिए कुछ है नागरिता संचोधन कानूर और अनर्सी को लेकर मचे घमासान के बीच चर्चाय है कि सरकार राष्ट्रिय जन्संग के रईस्टर यानि की NPR को अपडेट करनी की तयारी कर रही है इस बीच AIMIM चीफ और हैडराबाद से संसत असदिनोवैसी ने सरकार पर NPR के जरिये गुप्त रूप से NRC लागू करने का आरूप लगाया है खबर है कि मोधी केबिनेट आज NPR को अपडेट करनी की मनजूरी दे सकती है जारखन में JMM यानि की जारखन मुक्ति मोर्चा कॉंग्रेस और राष्टिय जन्त अदल गठवंदन को परचंड बहुमत मिला है गठवंदन ने 81 में से 87 सीटे जीती है इस जीत के बाद आप गठवंदन के नेता जल्द ही सरकार बनाने का दाबा पेश करेंगे और 27 दिसंबर को हेमन सोरिन मुक्यमंत्री पद की शपत ले सकते हैं जारखन में BJP के हार का एक कारण गयर आदिवासी मीत्या भी रही है वो इसलिए क्योंकि 28 आदिवासी सीटों में से BJP को मातर दो पर ही जीत मिली है वहीं आदिवासी सीटे जीतने के मामले में जारखन मुक्ती मोर्चा यानकी JMM पहले स्तान पर रही बाटी ने 19 सीटों पर जीत हासिल की है और कॉंग्रेस ने 6 आदिवासी सीटों पर जीत हासिल की है रोहित शर्मा ने इस साल बल्ले से रन बरसाने के मामले में विराट कोली को पीछे छोड़ दिया है रोहित ने वन्डे में 2019 कैलेंडर येर में 7 शतक और 6 अर्धिशतक लगा कर 1490 रन बनाए हैं जिसके बाद वो इस साल सबसे जादा रन बनाने वालों की सूची में शीर्स पर पहुंच गए हैं दूसरे स्तान पर 1377 रनों के साथ विराट कोली हैं अब तक के खबरों में इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहे है सत्यंदी.com के साथ